कोरोना महामारी के बीच भाजपा और कांग्रेस में राजनीति की जंग जारी है, जहां नगर निकाय चुनाव के पूर्व इंदौर शहर में कांग्रेसियों द्वारा भाजपा सरकार और सीएम शिवराज सिंह चौहान का विभिन्न तरह से विरोध किया जा रहा है। ओबीसी पिछड़ा वर्ग कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने काली पट्टी बांधकर बीजेपी का विरोध कर रहे हैं। सपना संगीता क्षेत्र में रहने वाले ओबीसी पिछड़ा वर्ग कांग्रेस के नेता हिमांशु यादव ने बताया कि सीएम शिवराज सिंह चौहान ने जिस प्रकार से पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ पर सच बोलने पर मुकदमा लगवाया है, उससे भाजपा सरकार की मानसिकता की चारों ओर आलोचना हो रही है। यादव ने कहा कि यदि सच बोलने की सजा पर केस लगता है तो मैं इंदौर लोकसभा ओबीसी पिछड़ा वर्ग कार्यकर्ता होने के नाते ऐसा सच बार बार कहूंगा। इस दौरान कांग्रेस नेता ने मास्क की जगह काली पट्टी नुमा मास्क बांधकर बीजेपी के प्रति विरोध दर्ज किया। इंदौर से ब्यूरो राकेश सच्चर के साथ सतीश शर्मा की रिपोर्ट।
बता पूर्व मुख्यमंत्री पर मुकदमा दर्ज हुआ है, क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से ये कहना चाहता हूँ कि जिस प्रकार मध्यप्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री माननीय कमलनाथ जी के ऊपर मुकदमा लगाया है, यह मुकदमा लगाकर उन्होंने उनकी मानसिकता का परिचय दिया है। जिस प्रकार देश और प्रदेश में कोरोना महामारी के अंदर आपने देखा होगा कई लोगों की मृत्यु हो गई बिना उपचार के, किसी को ऑक्सीजन नहीं मिला, किसी को बेड नहीं मिला, किसी को रेमडेसिविर इंजेक्शन नहीं मिले। आज उस वजह से पूरे देश और प्रदेश में पब्लिक के बीच भारतीय जनता पार्टी सरकार की कहीं ना कहीं आलोचना हो रही है और उसी आलोचना की बौखलाहट से आज शिवराज सिंह चौहान ने कमलनाथ जी के ऊपर मुकदमा दायर किया है। यदि कमलनाथ जी ने सच कहा है और सच की सजा उनको मुकदमे के रूप में मिलती है तो मैं भी इंदौर इंदौर लोकसभा ओबीसी पिछड़ा वर्ग कांग्रेस का कार्यकर्ता होने के नाते ऐसा सच बार बार बोलूँगा और मैं भी कहूँगा कि मुख्यमंत्री जी, आपने यदि उन पर मुकदमा लगाया तो आप मुझ पर भी मुकदमा लगाएं। ओबीसी पिछड़ा वर्ग कांग्रेस कमलनाथ जी के साथ खड़ी है, इस प्रदेश की जनता कमलनाथ जी के साथ खड़ी है।
ये काली पट्टी आपने बांध रखी है मास्क की जगह, ये कैसा विरोध है?
ये ओबीसी पिछड़ा वर्ग कांग्रेस द्वारा एक लोकतंत्र की हत्या हुई है। ओबीसी पिछड़ा वर्ग कांग्रेस इसका विरोध करती है और आज मैं मुंह पे काली पट्टी बांधकर कमलनाथ जी पे लगाए गए मुकदमे का विरोध करता हूं और मुख्यमंत्री से मांग करता हूं कि तुरंत एफ I R वापस ली जाए, अन्यथा ओबीसी पिछड़ा वर्ग कांग्रेस द्वारा सड़क पर आकर आंदोलन किया जाएगा।
आपका परिचय।
हिमांशु यादव, ओबीसी पिछड़ा वर्ग लोकसभा कांग्रेस अध्यक्ष।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।